Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत pattern शेयर करने जा रही हूँ। इस pattern को आप gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, girls sweater, baby sweater, cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये pattern आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये pattern बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी BORDER pattern बना के कंप्लीट करेंगे। BORDER pattern कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से ये pattern बनना स्टार्ट होता है। इस pattern को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने थ्री फंदे एक्स्ट्रा डालने। अब देखिए फ्रंट साइड से pattern की फर्स्ट रो BORDER कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से pattern की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। ये पहला फंदा उतार लेना है और नेक्स्ट देखिए एक फंदा सीधा बुनेंगे, एक फंदा सीधा। अब देखिए हमारा ये pattern फोर के मल्टीपल में आएगा तो देखिए चार फंदों में से एक फंदा हमने सीधा बुना। अब देखिए अब इन तीन फंदों में हमने pattern डालना है तो इनमें से देखिए दो फंदे इस तरीके से सीधी साइड से सिलाई डालेंगे, दोनों फंदों को राइट नीडल में उतारेंगे, फिर इनको ऐसे पलटा के लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे और ऐसे बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे। अब देखिए इन तीन फंदों से हमने तीन फंदे बना लेने, एक सिलाई में धागा लपेटा, दो और बुन के तीन, इस तरीके से। फिर धागा पीछे ही रहेगा, एक फंदा सीधा। अब नेक्स्ट देखिए यही चार फंदों का प्रोसेस रिपीट होगा, तो एक फंदा सीधा, फिर दो फंदे, तीन फंदों में से दो फंदे ऐसे उतारेंगे राइट नीडल में, फिर इनको पलटा के रखेंगे लेफ्ट नीडल में, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए एक, ये दो और ये तीन, तीन फंदों से हमें तीन फंदे बना लेने हैं। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, एक फंदा सीधा, अब तीन फंदों में से दो फंदे ऐसे सीधी साइड से राइट नीडल में उतारेंगे, इनको पलटा के फिर लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और ऐसे देखिए बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और तीन फंदों से हमें तीन फंदे बना लेने, एक सिलाई में धागा लपेटा, दो और बुन के तीन, फिर एक फंदा सीधा। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदों में देखिए pattern आएगा तो देखिए दो फंदे ऐसे उतारेंगे राइट नीडल में, फिर इनको पलटा लेंगे और इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बना लेंगे, फिर एक फंदा सीधा, लास्ट का फंदा भी सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी pattern की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो, अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए रॉन्ग साइड से हमने अपनी सेकंड रो कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से pattern की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा pattern रिपीट एंड शिफ्ट होगा। तो देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, पहला फंदा उतार लेना है। अब थर्ड रो में हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे। फर्स्ट रो में हमने एक फंदा सीधा बुना, थर्ड रो में हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे। अब देखिए नेक्स्ट देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और दो फंदे ऐसे राइट नीडल में उतारेंगे, फिर इनको पलटा के ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर देखिए इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और तीन फंदे बना लेंगे। एक, दो, तीन। अब नेक्स्ट देखिए फिर एक फंदा सीधा, फिर देखिए सीधी साइड से हमने इन दोनों फंदों को ऐसे राइट नीडल में उतारना है, पलटा के फिर इनको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। एक, दो, तीन, फिर एक फंदा सीधा। अब देखिए नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे। सीधी साइड से हमने ऐसे दो फंदों को उतार लेना है, फिर इनको पलटाएंगे, ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर तीन फंदे एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। फिर लास्ट के फंदे सीधे आ जाएंगे। तो देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे सीधे, लास्ट वाला फंदा भी सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी pattern की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। पूरे pattern में हमने रॉन्ग साइड से यही प्रोसेस रिपीट करना है।
ये देखिए रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में हमारा pattern रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हम फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से जो सिक्स रो आएगी उसको हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं चार सिलाइयों के pattern को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान pattern है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.